हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम सॉल्व करने वाले हैं class10 का मैथ एनसीईआरटी बुक से exercise8.2 का question number 4। इसमें यहाँ पे 5 स्टेटमेंट दिया गया है और बताना है कि इसमें से कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है और कौन सा फॉल्स है। तो सबसे पहले बात करते हैं स्टेटमेंट नंबर 1 की। यहाँ पे दिया है sine A plus B equal to होगा sine A plus sine B, क्या होगा कि नहीं होगा? तो ये नहीं होगा, ये हो जाएगा फॉल्स। अब क्यों होगा, कैसे होगा, आइए जानते हैं। यहाँ पे साइन ए प्लस बी लिखा हुआ है तो हम क्या करते हैं, कुछ ले, लेते हैं वैल्यू ए का और कुछ लेते हैं वैल्यू बी का। हम लेते हैं वैल्यू ए का लेते हैं 30 और बी का लेते हैं 60। अब ये चेक करते हैं क्या ये सही है कि नहीं। साइन ए प्लस बी, यहाँ पे लिखेंगे साइन ए कितना है 30 और बी कितना है 60, इक्वल टू क्या लिख लेते हैं साइन ए है तो साइन ए कितना हमारा है, ए होगा 30 और बी कितना हो जाएगा 60। अब यहाँ पे लिखेंगे साइन, यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा 30 और 60 कितना हो जाएगा 90 डिग्री, और यहाँ पे क्या हो जाएगा साइन 30 है तो इसका वैल्यू होता है 1/2, और यहाँ पे भी क्या है साइन 60 है, इसका वैल्यू होता है रूट थ्री बाई टू। तो साइन जो 90 का जो वैल्यू होता है वो तो होता है 1, क्लियर है। अब यहाँ पे इसका लेंगे एलसीएम आ जाएगा 2, ये आ गया 1 प्लस रूट थ्री। तो क्या ये दोनों बराबर है? नहीं है, इसीलिए यहाँ पे ये फॉल्स हो जाएगा। क्लियर है। अब बात करते हैं स्टेटमेंट नंबर 2 की। यहाँ पे दिया है कि the value of sine theta increase as theta, जैसे जैसे थीटा का वैल्यू बढ़ेगा वैसे वैसे साइन थीटा का वैल्यू भी क्या होगा, इंक्रीज होगा। सही बात है। क्या लेते हैं, अगर हम लेते हैं साइन 0 डिग्री, इसका क्या होता है, इसका होता है 0। फिर लेते हैं साइन 30 डिग्री, इसका होता है 1/2। फिर लेते हैं साइन 45 डिग्री, इसका क्या होता है, इसका होता है 1/√2। ऐसे जैसे जैसे बढ़ता है वैसे आ जाएंगे साइन किस पे, 90 पे, तो यहाँ पे हो जाता है 1। यानी कि जैसे जैसे थीटा का डिग्री वैल्यू बढ़ाएंगे वैसे वैसे क्या होगा, इसका वैल्यू बढ़ जाएगा। इसका मतलब ये क्या है, ये हमारा ट्रू है। क्लियर है, दो तो हो गया क्लियर। अब बात करते हैं सी नंबर में, the value of cos theta increase as theta, यानी कि यहाँ पे दिया गया है कि अगर हम थीटा का वैल्यू बढ़ाएंगे ना तो कॉस थीटा का जो वैल्यू होगा वो भी क्या होगा, इंक्रीज हो जाएगा। तो ये तो हो जाएगा फॉल्स। कैसे, आइए देखते हैं। हम जानते हैं कि कॉस 0 डिग्री का जो वैल्यू होता है वो होता है 1, कॉस 30 का जो वैल्यू होता है वो होता है रूट थ्री बाई टू, और कॉस फोर्टी फाइव का क्या होता है वन बाई रूट टू, और कॉस जो नाइन्टी का होता है वो क्या होता है, वो होता है जीरो। तो यहाँ पर देख रहे हैं क्या है, वैल्यू हो रहा है डिक्रीज न कि इंक्रीज, तो ये तो हो गया फॉल्स। फोर्थ में क्या है कि sine theta equal to cos theta होगा for all value of theta, यानी कि थीटा के जगह पर कुछ भी रखेंगे, थर्टी सिक्सटी नाइन्टी कुछ भी रखेंगे तो कहता है इसमें कि ये जो होगा इसके बराबर होगा, ये भी होगा फॉल्स। कैसे देखिए, अगर हम लेते हैं साइन थीटा दिया हुआ है, ठीक है, और यहाँ पे क्या दिया है कॉस थीटा, तो जहाँ पे थीटा है वहाँ पे दोनों तरफ क्या रखते हैं, हम रखते हैं जीरो डिग्री। क्या रखते हैं जीरो डिग्री, यहाँ पे रखेंगे जीरो डिग्री, यहाँ पे रखेंगे जीरो डिग्री। तो साइन जीरो डिग्री का वैल्यू क्या होता है जीरो होता है, और इसका क्या होता है वन। क्या ये बराबर है, नहीं है, तो कैसे हो जाएगा, ये बिल्कुल नहीं होगा, ये भी हो जाएगा फॉल्स। लास्ट में क्या है कि cot A is not defined for A equal to zero. यहाँ पे क्वेश्चन में ये दिया है कि अगर कॉट ए इक्वल टू यहाँ पे गिवन दिया गया है और इस कॉट जहाँ पे ए है वहाँ पे रखेंगे जीरो डिग्री, तो ये होगा नॉट डिफाइंड। ये सही बात है, ये हो जाएगा ट्रू, क्योंकि हम जानते हैं कि कॉट जो जीरो डिग्री होता है उसका वैल्यू क्या होता है नॉट डिफाइंड। क्या हो जाता है नॉट डिफाइंड। तो क्लियर है, यहाँ पे क्या होगा, ये हो जाएगा फॉल्स, ये होगा ट्रू, फॉल्स, फॉल्स और ट्रू हो गया। आई होप यू कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अब हम आपके लिए लेकर आने वाले हैं class10 का एनसीईआरटी बुक से exercise8.2 का ऑल क्वेश्चन। तो आई होप यू कि आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा। तो come to the next video.